अंगलिश्वना पिरामिल गाम काते महरू महमद भाई पतेलना निवास थाने राज्य तेमाज अन्नी राजुमाती मोटी संक्यामा नहीं ताओ तेमाज कारे करो सा इतना चाहको मुर्हू महमद भाई पतेलने श्रदान जली अपवाउंटी पड़ाता तेमाज गुजरात कॉ अन्य वाने मड़ी सांतन मा पाथविया थी साली रने सर्द्वबाव जे मनू विक्त्वीत वहतू एवा लोक लाडीला कॉंगरेस ना राष्ट्रेने ता स्वर्गवाज अहमत पतेलना दुकत अउसां थी तिनना परिवार जनो सहीत कॉंगरेस ने क्यारे पन पूरी ना सक अधुकत गड़ी मा स्वर्गवास अहमत पतेलना बारिवार जो नने सांतन मा पाथवा मा ते राजयत इमाद देस ना अन्य राजयोस वी एहमत भाई पतेलने श्रुद्दाम जली अर्पवा नेताओ धारास सब्यों सहीतना लोको मोटी संख्या मा हाई ये उम्टी पड़ जाता तुमना नीधर्ना पगले गुजरात कांग्रेस ना धारास ब्यों पना आवी पहुंची स्वर्गवास तैमद भाई पतेलना पूत्रंपहे जल पतेलनी शांतन मा पतिया ये एमत पत्रंपहे पत्तरो कार सा ते ने वाज़छित मना आवी वी ते ऊ राजकरन ती दूर रही ने स्वर्गवस्त पीता एमद पटे नी सेवा किया प्रवुत्यों ने आगर धपावशे रही ने पटे नी पटे खे उबाराया था मददने माजदेशन करी थी तर आजे एमद बटे आपड़ी वच्चे नसीत यारे एमना परिवारने सांत्वन आपवा माटे एमने सत्वारों आपवा माटे आखा गुजरात माथी तमाम जाती धर्म विश्तानना लोको आगेवान तमाम क्षेत्र ना लोको आजे आवी रहा थे परिवारने दिकरा दिकरी ने मड़ी सांत्वन आपड़ी रहा थे एमद बटे ना जे कारियों चे एमद बटे नुझे योगदान चे यहने आजे सव याद करी न असरु बेनी स्रद्दान जली पड़ा पी रहा कोंग्रेस ना तो नेता आता अज पन साथे साथे लोक नेता आता खोई राजकान सी उपर उठी नेक अजाज सत्रु तरीके जाहर जीवन मा खुब लाबो समय अमने सेवा आपी चे गुजरात माटे होई देश माटे होई समातना नाना मानस माटे होई अम्मेशा क्राइसिस न समयमा सत्वारो बन्या चे क्राइसिस न मेनेजर बन्या चे अने कपरा संजोगों मा एमनु योगदान आजे ने वर्षो शुदी याद रेवानु छे रादनी अमद बैनु गुजरात माटे नू प्रदान देश माटे नू प्रदान अने कॉंग्रेस पार्टी माटे नू प्रदान क्यारे बुली नहीं शकाए अने साते साते हमना जवा थी कॉंग्रेस पक्षनेर नहीं पर जाहर जीवन ना एक उमदा कोटी ना आगेवान गु अगाल हो गया, बहुत सेक्रों लोग आए और उन्होंने मुझे बोला कि फैजल जिनका जो पापा का जो काम इतने सालों से उन्होंने किया है, वो कौन लेगा आगे? तो हम तो पापा के शूज में नहीं बैट आ सकते हैं, उन्होंने जो जितना काम किया है, वो हमारे लिए तो मुश्किल होगा करने के लिए, लेकिन लोगों से बात करने के बाद मुझे बस एक चीज समझ आए, कि उनकी लेगसी जो हमें ले जानी है आगे, एमपी और मेले बनके नहीं होगी, उनका लेगसी है लोग समाज का काम करना और गरीब आद मी का काम करना, और यही मेरी और मेरी बेहन मुम्ताज, हम दोनों यही आगे करना चाहेंगे, मैं शुक्रियादा करता चाहता हूं सब लोगों का, कि उन्होंने पापक की शंदानल में इतना सुपोर्ट दिया और मुझे आशा है कि हम लोग पापा का काम और भी आगे बढ़ाएं, धन्यवर्ट पिताजी माते अपार प्यार में पांच दिवस थी, जो ही उचे है, मैंने मेरे पिताजी को खोया है पर हमें अब समझ आ रहा है कि सिर्फ मैंने ही नहीं, पर कितने लोगों ने एक भाई, एक परिवार का मुख्या, एक पिता समान शक्सियत खोया है लोग आ रहे हैं, लोग रो रहे हैं और हमें उन्हें समालना पढ़ रहा है, इतना फ्रेम, इतना प्यार देखकर दिल भराया है फैसल और मैं समझे हैं कि पापा को जिस तरह शायद दिली में देखती थे एक बड़े शक्सियत की तरह, वो मेरे पापा की पहचान नहीं है यहाँ पे पापा ने इतने लोगों का दिल चुआ है, जितने लोगों के लिए काम किया है अभी कोविट के वक्त भी आज मुझे कुछ लोग बता रहे थे, एम्बिलन्स सेवा हॉस्पिटल में बैठे बैठे पापा ने कितने लोगों का इलाज, खुद बिमार होते वे कराया है ये जो उनकी भावना थी और ये जो उनका मकसद था कि वो लोगों की मदद कर सके वो गरीबों के सर पर अपना हाथ रखे सके, ये काम हम आगे बढ़ाना चाहते हैं लोग पूछ रहे हैं कि आप पॉलिटिक्स में आएं, आप और आपके भाई, आप पापा का लेगसी को आगे लेकर बढ़ें पर इस वक्त हम ये कहना चाहते हैं, पापा की खुद की फैमिली फाउंडेशन रही है, हेल्थ एजूकेशन में पापा बहुत सारी जगा पे और सोशल वर्क कर रहे थे, उनका जो गाओं था, वांदरी, ये सब चीज़ें बहुत ज़ादा, उन सब जगाओं पे हमारी बहुत ज़ादा ज़रूरत है और वही हम अपना काम करना चाहेंगे और पापा का नाम आगे लेकर जाना चाहेंगे, हम चाहते हैं पापा को इस तरीके से लोग पहचाने, और इस तरीके से जाने और याद रखें, और आप सब को भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपनी हमेशा उनका बहुत सपोर्ट किय तो मेरे तरफ से आप सबको शुक्रिया बहुत बहुत और सब लोग जोन को प्रेम करते हैं